नमस्कार दोस्तों, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो के द्वारा मैं आपको बताऊंगा कि आप किस प्रकार से voltmeter का कनेक्शन करोगे। तो देखिएगा, यहाँ पे हमारा जो voltmeter है, इस voltmeter में दो टर्मिनल होते हैं। पहला टर्मिनल एस वन होता है और दूसरा एस टू। अब ये जो हमारा एस वन टर्मिनल है, इसमें हमें क्या करना पड़ता है, फेज सप्लाई को लाके कनेक्ट करना पड़ता है और एस टू टर्मिनल पे न्यूट्रल सप्लाई को लाके कनेक्ट करना पड़ता है। यहाँ पर मैंने आर फेज को लाके एस वन पे कनेक्ट कर दिया और न्यूट्रल पावर सप्लाई को लाके एस टू पे कनेक्ट कर दिया। अब यदि हम इस प्रकार से कनेक्शन करते हैं तो हमारा जो voltmeter है ये आर फेज का voltage बताएगा। दोस्तों, एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, जो हमारा voltmeter होता है उसको हमेशा पावर सप्लाई के पैरेलल में कनेक्ट करना पड़ता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, मैंने क्या किया हूँ, यहाँ से एक लूप करके हमारा जो voltmeter है उसको पावर सप्लाई दिया हूँ, ठीक है। अब यदि आप यहाँ पे ammeter इस्तेमाल करते हैं तो आपको यहाँ पे सीरीज में कनेक्ट करना पड़ता है। Ammeter का कनेक्शन किस प्रकार से किया जाता है, यदि आप जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, तो मैं आपके लिए अलग से वीडियो बना दूंगा ammeter के लिए, ठीक है। अब यदि हमें वाई फेस का voltage को मेजर करना है तो हम क्या करेंगे, वाई फेस से एक बार कनेक्ट करके ले जाते हैं और इसको ले जाके एस वन टर्मिनल पे कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारा voltmeter है वो वाई फेस का voltage को शो करेगा। अब यदि हमें इस voltmeter के द्वारा बी फेस का voltage को मेजर करना है तो हम क्या करेंगे, बी फेस से एक बार को कनेक्ट करके ले जाएंगे और एस वन टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। दोस्तों, यहाँ पे मैंने जो आपको कनेक्शन बताया वो केवल सिंगल फेस का voltage को मेजर करने के लिए बताया, यानी कि यदि हमें आर फेस का voltage मेजर करना हो, वाई फेस का या फिर बी फेस का voltage मेजर करना हो तो उसका कनेक्शन इस प्रकार से करेंगे, यानी कि एस वन टर्मिनल पे हम एक फेस को कनेक्ट कर देंगे और एस टू टर्मिनल पे न्यूट्रल सप्लाई को कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे यदि आपको दो फेस के बीच में voltage को मेजर करना है तो आप क्या करोगे, यहाँ पे जो एस वन टर्मिनल है उसमें एक फेस को कनेक्ट कर देंगे। तो हम यहाँ पे आर फेस को कनेक्ट कर दिए एस वन पे और वाई फेस को कनेक्ट कर दिए एस टू पे। तो यहाँ पे जो हमारा voltmeter है वो दो फेस के बीच का voltage बताएगा, यानी कि आर फेस और वाई फेस के बीच में कितना voltage है ये हमारा voltmeter शो करेगा। अब इसके बाद में यदि हमें वाई फेस और बी फेस का voltage मेजर करना है तो हम क्या करेंगे, जो हमारा वाई फेस है वहां से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और एस टू टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, और बी फेस से भी एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और इसको एस वन टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पे जो हमारा voltmeter है वो वाई फेस और बी फेस का voltage को शो करेगा। इसके बाद में यदि आपको यहाँ पे बी फेस और आर फेस का voltage को मेजर करना है तो आप क्या करोगे, आर फेस से एक वायर को कनेक्ट कर दोगे और बी फेस से एक वायर को कनेक्ट कर दोगे। तो यहाँ पे हमारा जो voltmeter है वो आर फेस और बी फेस का voltage को शो करने लगेगा, ठीक है। अब दोस्तों देखिए, यदि आपको यहाँ पे तीनों फेस का voltage को मेजर करना है, यानी कि R Y, Y B, B R तीनों फेस का voltage को मेजर करना है तो आप चाहे तो तीन अलग अलग voltmeter का उपयोग करके कनेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। कुछ इस प्रकार से यहाँ पे जिस प्रकार से मैंने आपको कनेक्शन बताया था सेम टू सेम कनेक्शन आपको यहाँ पे करना है, यानी कि एक voltmeter को दो फेस का सप्लाई दे दीजिएगा, जिससे कि हमारा जो voltmeter है वो दो फेस का voltage को शो करेगा। अब दोस्तों देखिएगा, अब यदि आपको यहाँ पे केवल एक voltmeter के द्वारा तीनों फेस का voltage को मेजर करना है तो उसके लिए आपको यहाँ पे selector switch का उपयोग करना पड़ेगा। ये जो आप selector switch देख रहे हैं ये फोर पोजीशन वाली selector switch है। फोर पोजीशन कैसे हुआ देख लीजिए, यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे लिखा हुआ है ऑफ, यहाँ पे बी आर, यहाँ पे आर वाई और इसके नीचे में लिखा हुआ है वाई बी, यानी कि चार पोजीशन है, इसमें हम सिलेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। अब ये जो आपका voltmeter होगा दोस्तों, उसके पीछे में आपको पांच टर्मिनल मिल जाएगा, कुछ इस प्रकार से टर्मिनल लिखे होते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हम समझ लेते हैं कि किस प्रकार से हम selector switch का उपयोग करके voltmeter का कनेक्शन करेंगे। तो यहाँ पे हमें क्या करना होता है, जो हमारा selector switch का पीछे जो टर्मिनल है यानी कि आर टर्मिनल, उसमें हम क्या करेंगे, आर फेस को कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद में वाई वाले टर्मिनल पे हम वाई फेस को कनेक्ट कर देंगे और बी वाले टर्मिनल पे बी फेस को कनेक्ट कर देंगे। अब यहाँ पे आप दो टर्मिनल और देख सकते हैं, एस वन और S two. S one terminal से आपको क्या करना है, एक वायर को कनेक्ट करके ले जाना है और जो हमारा voltmeter है उसके एस वन टर्मिनल पे कनेक्ट कर देना होता है। उसके बाद में एस टू टर्मिनल को एस टू टर्मिनल से कनेक्ट कर देना होता है। कुछ इस प्रकार से हम कनेक्शन कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे यदि आप इस प्रकार से कनेक्शन करते हैं तो आप selector switch का पोजीशन को चेंज करके हर एक फेस का voltage को मेजर कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे जो हम selector switch का उपयोग किए, ये केवल आपको दो फेस के बीच का voltage को शो कर रहा है। एक और selector switch आता है जिसमें आपको सात पोजीशन मिल जाएगा, यानी कि आप फेस टू फेस voltage को मेजर कर सकते हैं और फेस टू न्यूट्रल का भी voltage मेजर कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा सेवन पोजीशन वाली selector switch है उसका कनेक्शन किस प्रकार से करेंगे समझ लीजिए। जो हमारा सेवन पोजीशन वाली selector switch होता है उसके पीछे में आपको छह टर्मिनल मिल जाएंगे, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। अब यहाँ पे जो आर टर्मिनल होता है उसमें हम आर फेस को कनेक्ट कर देंगे, वाई को वाई फेस से और बी को बी फेस से। उसके बाद में ये जो आप न्यूट्रल टर्मिनल देख रहे हैं, इस टर्मिनल पे आपको न्यूट्रल पावर सप्लाई कनेक्ट करना पड़ता है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों देखिए, ये जो आप एस वन टर्मिनल देख रहे हैं इसको आपको एस वन से कनेक्ट करना है और एस टू को एस टू से कनेक्ट कर देना होता है। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से सेवन पोजीशन वाली selector switch का उपयोग करके हम हर एक फेस का voltage को मेजर कर सकते हैं और दो फेजों के बीच का voltage को भी मेजर कर सकते हैं। तो दोस्तों आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो पर लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।